आज की वीडियो में आपको बताना लूँ आप अपने Android डिवास में iOS का डाइलर और iOS की कॉलर स्क्रीन कैसे इंस्टोल करें अपने Android डिवास में तो कि आज की वीडियो नोले काफी जादा खास नोली हैं तो कि आप इस वीडियो को पूरा देखना लास्त तक बिना स्कीप करे ताकि आप बहुत ही असानी से अपने Android डिवाइस में iOS डाइलर एंड कॉलर स्क्रीन दोनों इस्टोल कर पाएं अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो बैल अगुन को अलपर सट करें ताकि आपको मारे चैनल के वीडियो की नॉट्फिकेशन मिलते रहें आज क अब इस वीडियो को यहां से एकतम द्यान से देखना ताकि आप अपने Android डिवाइस में बड़ी असानी से iOS का डाइलर एंड कॉलर स्क्रीन लगा पाओ तो आपको इस वीडियो को एकतम द्यान से देखना बिना स्कीप करें तो सबसे पहले मैं आपको दिखा दू यह हमारा ओपो का फोन और इसके अंदर जो डाइलर है आप देख सकते हो यह हमारा जो फोन के अंदर आता है वो ही डाइलर है तो हम इसे अब चेंज करने वाले है iOS का डाइलर अपने Android डिवाइस में लगाने वाले है वह बहुत ही असानी से अब इस वीडियो को यहां से एक तम बिन स्कीप करें देखना तो छलिए चलते हैं सबसे पहले पास इस्टेप की तरफ आपको गया करना है आपको आ जाने प्लेश टोर पर पर प्लेश टोर पर आ जाने के बास यहां पर आपको सर्चवार में लिखना है आई को यह चौन्टेक्ट्स एंड कॉल आपको इदने सब्सक्राइब कि एक सेक्ट में इस्टोल हो जाएगी और इसका काफी अच्छा यूज़ से आप बहुत ही असानी से अपने फोन में डाइलर एंड कॉल स्क्रीन चेंज कर पाऊगे अपने डिवाइस की तो गई से हमारी अप्लेकेशन इस्टोल हो चुकिए अप चलते हैं अ का साथ वेट होगा आपकी अप्लिकेशन लगी की सैट होगी है कैंसल कर देते हैं किस राइट हो गया है फिर से सैट कर देते हैं यह दोनों चीज़े सैट हो चुग है राइट टिक आ जाएगा आपके फोन पर एंड कंटिग करने तो किस अभी हमारी फेवरेट में कोई लि आइफोन का सो रहा है इस एप्लिकेशन में जिससे कि कैस आप भी अपने फोन में यह एप्लिकेशन जब स्टोर करोगे तो बहुत ही अच्छी तरीके से वर्क करने लग जाएगा कॉल भी लगना शुरू हो जाएंगी अगर आप तुरंत स्टार्ट कर देंगे तो तो कैस यह लग चुका हमारा मतलब एक काम हमारा हो चुका आपको इस एटा देना सिम्पली एंड यह आप यहां पर लगा लें इसका आप यूज ना करें मतलब ऐसी रहन दे आपको यह मिल जागा तो कैस आप देख रहे हैं कितना अच्छा लग रहा है जिपिन करीशन अब बात क आपको कुछ ऑप्सन देखने को मिलेंगे चेंच वाल पेपर ऐसा कुछ करके तो आपको सिंपल चेस पर क्लिक करना है क्लिक करने को आपको सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा तो आपको एक इंटरफेस देखने को मिलेगा आपको कुछ इस तरीके से देखने को भी लगा unknown and number देखने को मिलेंगे तो कैसी एक theme है and इसी time है guys आपको बहुत सारे theme मिल देखने को मिलेंगे नेकिन जैसी आपको कैसी का call आगा आगा तो guys आपको ऐसी theme देखने को मिलेगी and आपको choose from gallery कर देना है फोटो इतना करने कोद कि आपको अपने phone में जहां भी फोटो जैसे कि मैं यहीं ले ले लेता हूं simple से तो यह हमारा screenshot है फोटो का तो इससे मटा देते हैं हम सही सही फोटो लगाते हैं चलते हैं अपने इसमें जहां भी मेरा फोटो में उसे select कर लेते हैं तो guys थोड़ा से उपर करके लिए तक हमें अपनों नाम सही से दिकर क्रॉप कर देते हैं तो आप देख सेकते हो यह लग चुकी है हमारी photo आपको सिर्फ set theme पर कर देना और हमारी photo set हो जाएगी एंड बिलर आपको दो टैब में देखने को लिए एक ऐसा बिलर एंड आपको फोटो सिंपली देखने को मिलेगा अगर किसी कभी कॉल आता है तो guys आपको अपनी फोटो सोगी तो guys मेर कोई अच्छा नहीं लगा इसलिए आप चाहें तो यहां से यहां लगा सकते हैं कोई से भी कई सारी थिम फिरी हैं बस आपको एक एड देखनी है और सेट थिम पर कर देना है and guys यहां पर आपको एक बटम थिम को देखने को मिलेगा इसमें कहाईगी किस आपको काफी जादा option देखने को मिलते हैं simply आपको क्लिक करना है and आपकी जो caller screen ना व अपने फोन पर बस आपको सेट पर किलिक करना है इतना ध्यान रखना है तो आपको इस पर क्लिक करते ही all context कर देना and यहां पर ग्रिंटिक देखने को मिलेगा और यह आपके फोन में सेव होगी तो आज की वीडियो बस इतना है मुझे कमेंड करके जूरू बताना आपको ए अडिकेशन मिलते रहें और आज की वीडियो का लाइक टार्गेट है तो ज्यादा नहीं चलिए से कंप्रीट करवा देना और अभी तक आपने में इस्टाग्राम पर फॉल्व नहीं कर दो डिस्कुशन को लिएगा में इस्टाग्राम पर फॉलो करने तो कैस मिलते हमारी आटे चार्गेशन में